Hello everyone, welcome to GPM study. दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है GPM study YouTube channel पे। आज हम लोग फिर से डिस्कस करेंगे स्टैटिक जीके का एक और, एक और महत्वपूर्ण वीडियो जो कि है tiger reserve in india. बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है किसी भी एग्जाम के लिए, हर एग्जाम में एक दो क्वेश्चन इससे पूछा ही जाता है। तो आज हम लोग देखेंगे कौन कौन से स्टेट में कौन से Tiger Reserve हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं आज का अपना टॉपिक। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं Tiger Reserve कौन कौन से भारत में कौन कौन से बाघ अभ्यारण्य, उसके बारे में कुछ फैक्ट जान लेते हैं Tiger Reserve के बारे में। सबसे पहले जानते हैं प्रोजेक्ट टाइगर। प्रोजेक्ट टाइगर कब आया था इंडिया में? 1973 में। बहुत सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा गया, बहुत बार रिपीट है कि प्रोजेक्ट टाइगर कब आया इंडिया में, लाया गया है तो 1973 में। और इसका एम क्या था? प्रोटेक्ट द टाइगर पॉपुलेशन। और इसका जो मुख्य एम था, मुख्य उद्देश्य था इसका, बाघ के जनसंख्या को प्रोटेक्ट करना, उसको बचाना, उसकी आबादी को बचाना, रक्षा करना बाघ की, ये इसका मेन एम था। Tiger Reserve जो है बेसिकली वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क होता है। Tiger Reserve मूल रूप से वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान है, लेकिन इनको प्रोजेक्ट टाइगर के तहत ले लेने पे, अंडर प्रोजेक्ट टाइगर के तहत लेने पे इसको Tiger Reserve बोला जाने लगता है। जैसे example, Kaziranga national park had a good amount of tiger population. Kaziranga राष्ट्रीय उद्यान में टाइगर की जनसंख्या अच्छी मात्रा में होने के कारण इसको प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत सरकार ने ले लिया और ये Tiger Reserve बन गया। ओके, चलिए इस देखते हैं इसका मेन बेनिफिट क्या है Tiger Reserve बनने का। Tiger Reserve बनने का मेन बेनिफिट है कि इसको फंडिंग जो है, more funding from government, government से ज़्यादा इसको फंडिंग मिलता है, ज़्यादा रुपया मिलता है। और प्रोजेक्ट टाइगर जो है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। कौन सा है? सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और केंद्र सरकार के द्वारा ये चलाया जाता है, लेकिन इसको फंडिंग जो है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट दोनों से इसको फंड मिलता है। ओके, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और भारत में जो है 18 टाइगर रेंज स्टेट है। कितना है? 18 टाइगर रेंज स्टेट है टोटल। और 2.21% जो है टोटल ज्योग्राफिकल एरिया, इंडिया का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का 2.21% Tiger Reserve कवर करता है। और और देखते हैं कंट्री, वर्तमान में अधिका-, आधिकारिक आंकड़ों ऑफिशियल डाटा के हिसाब से टोटल 50 Tiger Reserve हैं इंडिया में। ओके, और ये देखते हैं क्या होता है। Tiger Reserve में एक कोर एरिया होता है, एक बफर एरिया होता है। कोर एरिया जो है वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क होता है, इज ओनली फॉर टाइगर्स, ये सिर्फ टाइगर के लिए और सारे जानवर के लिए होता है। यहाँ पे सिर्फ टाइगर ही रहते हैं और कोई जानवर, नो एक्टिविटी विल हैपन, और कोई एक्टिविटी जैसे कि गतिविधि, टूरिज्म हो गया, ये सब हो गया, रेलवे लाइन, रोड हो गया वगैरह हो गया, ये सब कोई भी एक्टिविटी नहीं होता कोर एरिया में। बफर एरिया देखते हैं। Buffer area a manual activity for N, कोई भी मैनुअल गतिविधि या सरकारी गतिविधि इस क्षेत्र में ही होता है। और जैसे कि माइनिंग हो गया, बिजनेस हो गया, रेलवे लाइन हो गया, रोड हो गया, ये सब सारे सारे गतिविधि गवर्नमेंट के परमिशन के हिसाब से कहाँ होता है? बफर एरिया में। कोर एरिया में कोई भी गतिविधि नहीं होती है। ओके, इस बात का आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे चलते हैं।
एक national tiger conservation authority NTCA is a statutory body, एक वैधानिक संस्था है जिसके जो कि with an overarching supervisory coordinated rule, जिसके अंतर्गत वन्य जीव अभ्यारण्य 1972 के अंतर्गत ये वैधानिक संस्था जो है सारे काम पर्यवेक्षण समन्वय का भूमिका पूरा निभाते हैं। ये नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है इसके अंतर्गत काम करता है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन 1972, ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट किया गया कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब लाया गया, तो 1972 आपको याद रखना। और Tiger Reserve कब लाया गया, 1973 में। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। विश्व के 70% बाघ भारत में पाए जाते हैं। विश्व में जितना बाघ है उसका 70% जो है सिर्फ और सिर्फ भारत में पाए जाते हैं। हम we also celebrate international tiger day हम लोग कब मनाते हैं? 29 जुलाई को हर साल इंटरनेशनल टाइगर डे, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है। ये बात आपको ध्यान रखना है। और देख लेते हैं Indian government uses a mobile app. India जो भारतीय सरकार जो है बाघ की गिनती के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन का यूज करती है जिसका नाम है एम स्ट्रिप्स। क्या नाम है जिसका? एम स्ट्रिप्स का किस चीज़ में यूज करता है? बाघ की गिनती करने के लिए। तो ये था कुछ फैक्ट। चलिए अब जान लेते हैं कौन कौन से स्टेट में कौन से Tiger Reserve हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में देखते हैं कौन कौन सा है। इसी वीडियो में आपको सारा का सारा Tiger Reserve याद हो जाएगा। स्टेटिक, स्टैटिक जीके का पार्ट जो है जितना आप रिवाइज करेंगे, जितना बार बार रिपीट करेंगे, जितना वीडियो देखेंगे, 2 से 3 बार वीडियो देखिएगा तो आपका पूरा, आपको पूरा का पूरा Tiger Reserve एकदम टिप पे हो जाएगा, आसान, आसानी से याद हो जाएगा आपको। चलिए देखते हैं छत्तीसगढ़ में कौन कौन सा है। छत्तीसगढ़ में Udanti Sitanadi tiger reserve, Achanakmar tiger reserve, Indravati tiger reserve, Guru Ghasidas tiger reserve. चलिए एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं ताकि आपको आसानी से इस वीडियो के दरमियान देखते देखते ही याद हो जाए। पहला देखते हैं Udanti Sitanadi tiger reserve, Achanakmar tiger reserve, Indravati tiger reserve, Guru Ghasidas tiger reserve. ये चारों कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। ये आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है, किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सब टॉपिक। हर एग्जाम में एक दो क्वेश्चन पूछा ही जाता है इस सब टॉपिक से स्टैटिक जीके का। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है बिहार। बिहार में कौन सा? वाल्मीकि Tiger Reserve. बिहार में एक ही Tiger Reserve है, ये नेशनल पार्क भी है, Tiger Reserve भी है, वो है वाल्मीकि Tiger Reserve. ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं असम। असम में कौन कौन सा है? असम में Nameri tiger reserve, Kaziranga tiger reserve, Manas tiger reserve और ओरांग Tiger Reserve. ये चारों कहाँ है? असम में है। चलिए एक बार फिर से रिपीट करते हैं ताकि आपको याद हो जाए। नामेरी Tiger Reserve कहाँ है? असम में। काजीरंगा Tiger Reserve असम में। मानस Tiger Reserve असम में। ओरांग Tiger Reserve कहाँ है? तो असम में है। चलिए इतना याद हो गया होगा आपको। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में देखते हैं कौन कौन सा Tiger Reserve है। अरुणाचल प्रदेश में है पक्के Tiger Reserve, पक्के बाघ अभ्यारण्य, उसके बाद नामदफा Tiger Reserve, उसके बाद है कंगलांग, कमलांग Tiger Reserve. ये तीनों कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में, आपको ध्यान रखना है। पक्के Tiger Reserve कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। नामदफा Tiger Reserve और कमलांग Tiger Reserve, ये तीनों के तीनों कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आंध्र प्रदेश।
आंध्र प्रदेश में नागार्जुन सागर श्रीशैलम Tiger Reserve और एक ही Tiger Reserve है आंध्र प्रदेश में, जो कि largest tiger reserve of India, Bharat का जो है सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है, आपको ध्यान रखना है, नागार्जुन श्रीशैलम Tiger Reserve, जो कि कहाँ है, आंध्र प्रदेश में है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है तेलंगाना। तेलंगाना में कौन कौन सा Tiger Reserve है? तेलंगाना में Amrabad tiger reserve, Kawal tiger reserve, ये दोनों कहाँ है? तेलंगाना में। आपको ध्यान रखना है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया ये सब क्वेश्चन। अमराबाद Tiger Reserve कहाँ है? तो तेलंगाना में है। कवल Tiger Reserve कहाँ है? तो तेलंगाना में है। ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद चलते हैं मिजोरम। मिजोरम में कौन सा Tiger Reserve है? मिजोरम में एक ही है, डंपा Tiger Reserve. कौन सा है? डंपा Tiger Reserve कहाँ है? मिजोरम में है। चलिए उड़ीसा में देखते हैं कौन कौन सा है। उड़ीसा में दो है, सिमलीपल Tiger Reserve और सतकोसिया Tiger Reserve, ये दोनों कहाँ है? उड़ीसा में है। आपको ध्यान रखना है। सिमलीपल कहाँ है? उड़ीसा में। सतकोसिया Tiger Reserve कहाँ है? तो उड़ीसा में है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है राजस्थान। राजस्थान में देखते हैं कौन कौन सा है। राजस्थान में मुकुंदरा हिल्स Tiger Reserve, कौन सा है? Mukundra hills tiger reserve, Sariska tiger reserve और रणथंभौर Tiger Reserve. ये बात आप, ये सारे ऊपर का आपको याद हो गया होगा, उम्मीद करते हैं। चलिए एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, राजस्थान में कौन कौन सा है। मुकुंदरा हिल्स Tiger Reserve कहाँ है? राजस्थान में है। सरिस्का Tiger Reserve कहाँ है? तो राजस्थान में है। रणथंभौर Tiger Reserve कहाँ है? राजस्थान में है। राजस्थान से ये तीन Tiger Reserve हैं, आपको जो कि ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है तमिलनाडु। तमिलनाडु में देखते हैं कौन कौन सा है। तमिलनाडु में है पहला मुदुमलाई Tiger Reserve, कौन सा है? Mudumalai tiger reserve, Annamalai tiger reserve, Kalakkad Mundanthurai tiger reserve और सत्यमंगलम Tiger Reserve, ये सब कहाँ है? तमिलनाडु में। चलिए एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। तमिलनाडु में कौन कौन सा है? मुदुमलाई Tiger Reserve, कौन सा है? Mudumalai tiger reserve, Annamalai tiger reserve, Kalakkad Mundanthurai tiger reserve और सत्यमंगलम Tiger Reserve. ये 2019 में best tiger reserve घोषित किया गया था 2019 के डाटा के हिसाब से सत्यमंगलम Tiger Reserve. ओके, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में देखते हैं कौन कौन सा है। महाराष्ट्र में Melghat tiger reserve, Melghat tiger reserve कहाँ है? महाराष्ट्र में है। नावेगांव नगजीरा Tiger Reserve, नावेगांव नगजीरा बाघ अभ्यारण्य कहाँ है? महाराष्ट्र में है। तदोबा Tiger Reserve, तदोबा बाघ अभ्यारण्य कहाँ है? महाराष्ट्र में है। बोर Tiger Reserve और सह्याद्री Tiger Reserve, ये सब सारे कहाँ है? महाराष्ट्र में, जो कि आपको बहुत ही ध्यान रखना है, याद कर लेना है इसी वीडियो के दरमियान आपको। चलिए एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं। Melghat tiger reserve, Navegaon Nagzira tiger reserve, Tadoba tiger reserve, Bor tiger reserve और सह्याद्री Tiger Reserve, ये सारे के सारे कहाँ हैं? महाराष्ट्र में है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का तो बहुत ही इंपॉर्टेंट Tiger Reserve है, जो कि हर एग्जाम में किसी न किसी एग्जाम में पूछा ही जाता है मध्य प्रदेश से। चलिए देखते हैं कौन कौन सा है मध्य प्रदेश में।
मध्य प्रदेश में है Panna tiger reserve, Bandhavgarh tiger reserve, Satpura tiger reserve, Pench tiger reserve, Kanha tiger reserve, Sanjay Dubri tiger reserve और रतापानी Tiger Reserve. ये सारे के सारे कहाँ हैं? मध्य प्रदेश में। चलिए एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। मध्य प्रदेश में है पन्ना Tiger Reserve, मध्य प्रदेश में और कौन सा? Bandhavgarh tiger reserve, Satpura tiger reserve, Pench tiger reserve, Kanha tiger reserve, Sanjay Dubri tiger reserve और रतापानी Tiger Reserve. ये सारे आपको ध्यान रखने हैं, सारे के सारे मध्य प्रदेश से हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है किसी भी एग्जाम के लिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है केरला। केरला में कौन कौन सा? केरला में दो ही है, पेरियार Tiger Reserve और परम्बिकुलम Tiger Reserve. ये दोनों के दोनों कहाँ हैं? केरल में। केरल में कौन कौन से हैं? एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, पेरियार Tiger Reserve और परम्बिकुलम Tiger Reserve. ये सारे के सारे कहाँ हैं? केरल में हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कर्नाटक। कर्नाटक में कौन कौन सा है? कर्नाटक में है Bhadra tiger reserve, Kali tiger reserve, जिसको कि पहले प्रीवियसली इसको पहले इसको डांडली आंसी Tiger Reserve के नाम से जाना जाता था ये, Nagarhole tiger reserve, Bandipur tiger reserve और Biligiri Ranganatha temple tiger reserve. ये सारे के सारे कहाँ हैं? कर्नाटक में। चलिए एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, कर्नाटक में कौन कौन सा है? कर्नाटक में है भद्रा Tiger Reserve. कौन सा? Bhadra tiger reserve, Kali tiger reserve, जिसको कि पहले डांडली आंसी Tiger Reserve के नाम से जाना जाता था, Nagarhole tiger reserve, Bandipur tiger reserve और Biligiri Ranganatha temple tiger reserve. ये सारे के सारे आपको ध्यान रखना है, कर्नाटक से हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट कौन सा? नेक्स्ट है झारखंड से कौन कौन सा है? झारखंड में एक ही है, पलामू Tiger Reserve. कौन सा? Palamu tiger reserve. Palamu tiger reserve कहाँ है? झारखंड में है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में है सुंदरबन Tiger Reserve और बुक्सा Tiger Reserve. वेस्ट बंगाल में दो ही है जो कि ध्यान रखना है आपको, सुंदरबन Tiger Reserve और बुक्सा Tiger Reserve. सुंदरबन जो है ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, नेशनल पार्क भी है, Tiger Reserve भी है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है उत्तराखंड। उत्तराखंड में देखते हैं कौन कौन सा है। उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट Tiger Reserve और राजाजी Tiger Reserve. उत्तराखंड में ये दो ध्यान रखना है आपको, कौन कौन से? जिम कॉर्बेट Tiger Reserve और राजाजी Tiger Reserve. राजाजी जो है ये सी राजगोपालाचारी जी के नाम पे पड़ा है, राजाजी Tiger Reserve. ओके, इतना आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश। ने उत्तर प्रदेश में देखते हैं कौन कौन सा है। उत्तर प्रदेश में Pilibhit tiger reserve, Dudhwa tiger reserve और अमानगढ़ Tiger Reserve. ये तीनों के तीनों कहाँ हैं? उत्तर प्रदेश में। एक बार फिर से डिस्कस रिपीट कर देते हैं।
उत्तर प्रदेश में कौन कौन सा है? Pilibhit tiger reserve, Dudhwa tiger reserve और अमानगढ़ Tiger Reserve. ये सारे के सारे Tiger Reserve कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। तो ये था आज का लेक्चर दोस्तों। उम्मीद करते हैं आपको ये सारे के सारे Tiger Reserve इस वीडियो के दरमियान याद हो गए होंगे और कमेंट करके बता सकते हैं आपको कैसा लगा ये लेक्चर। इससे पहले स्टैटिक जीके का एक और पार्ट नेशनल पार्क दे दिया गया, आप प्लेलिस्ट में जाके खोज सकते हैं स्टैटिक जीके का। और इसी तरह देखते रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए यदि आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। इसी तरह आपके लिए लेते आएंगे, लेते आएंगे, आते रहेंगे स्टैटिक जीके का और भी पार्ट। तब तक के लिए देखते रहिए GPM study. Thank you for watching GPM study.